हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आज मैं आप लोगों को ये बताऊंगा, जैसे कि अभी हमारी बात हुई थी लास्ट, हाँ, लास्ट सेशन में या लास्ट वीडियो में रोहन के साथ कि हम एक एफ आई सी ओ का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, एक बैच स्टार्ट करने जा रहा हूँ। उस बैच को स्टार्ट करने के लिए आज मैं आपको ये बताऊंगा कि उस बैच में कौन-कौन से टॉपिक्स होंगे जो एफ आई सी ओ से बिलोंग करते हैं और कौन-कौन से टॉपिक हम कवर करेंगे। That means F I C O content. This topic I will cover in the S A P, uh, SAP FICO batch. The topic would be a, what would be a topic I am just covering of this in this video. So guys, ये सारी वीडियोस हैं जो कि, सॉरी, ये सारे जो टॉपिक्स हैं वो मैं आज इनमें कवर करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले क्या होता है कि, कि अगर हम देखें तो मैं कौन-कौन से टर्म, तो अबाउट अस की अगर मैं बात करूँ तो this is the only kind of information which I want to show you this. And a part of this, let's come with the FI. In the time of, uh, uh, starting of the batch of first class, I will define. मैं आपको ये भी डिफाइन करूंगा कि S A P F I, F I क्या होता है, सी ओ क्या होता है, क्या-क्या इनके एरियाज हैं, क्या-क्या प्री रिक्विजिशन है, ये सारी चीजें करने के बाद उसके बाद मैं आपको ये बताते हुए ये होता है हमारा कोर्स कंटेंट। अब हम कोर्स कंटेंट में देखेंगे कि सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो कोर्स है इस कोर्स के लिए लगभग अराउंड फोर्टी आवर लगेगा। दिस इज एक तरह से कोई ये फिक्स नहीं है, ये ऊपर नीचे भी हो सकता है, थोड़ा सा ऊपर होगा, लेकिन मैं, लेकिन अप्रोक्सीमेटली हम फोर्टी आवर लेकर के चलते हैं। और फिर हम इसमें कैसे करेंगे कवर, इसके लिए हम सर्वर प्रोवाइड करेंगे फॉर सिक्स मंथ। सिक्स मंथ के लिए सर्वर होगा जो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, वो हमारे तरफ से होगा। अपार्ट ऑफ दिस अगर हम देखेंगे कि इसमें enterprise structure, that means define company and define company code, और हम ये कह सकते हैं कि मैं जो आपको इसमें बताऊंगा वो एकदम स्टार्टिंग से बिगिनर से, डैट मीन्स हम एकदम स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे, एकदम स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे। जैसे सपोज कोई कंपनी है, पहले दिन फर्स्ट डे, फर्स्ट डे वो कैसे कंपनी बनती है, क्या करते हैं, उसे कंपनी कोड कैसे बनाते हैं, असाइनमेंट क्या करते हैं, उनके बिजनेस एरिया कौन कौन से हैं, ये सारी चीजें। इससे हम ये कह सकते हैं कि अगर यहाँ पे हम इस तरीके से कवर करेंगे कि अगर किसी बंदे को अगर एसएपी का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, एबीसीडी भी नॉलेज नहीं है, तो हम क्या करेंगे उसको वहां से बताएंगे। ठीक है, हर सारी की सारी छोटी चीज से मैं इसे स्टार्ट करेंगे एज अ बिगिनिंग, और कुछ इस तरीके से स्टार्ट करेंगे जो एकदम फ्रेशर होगा एसएपी के लिए, जिसको कुछ भी नहीं पता, एसएपी का एस भी नहीं पता, उसे भी हम उनको भी लेकर के चलेंगे और ऐसे बताएंगे कि वो भी कर सके। देन उसके बाद कुछ ग्लोबल सेटिंग्स होती हैं, जैसे कि आप देखोगे इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं। बेसिक पैरामीटर, कौन-कौन से बेसिक पैरामीटर होते हैं, जैसे फिजिकल ईयर वेरिएंट क्रिएट करना, उसको असाइन करना, पोस्टिंग पीरियड वेरिएंट क्या होता है, क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, सारी की सारी चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा उसमें one by one. Open and close posting period क्या होता है, ठीक है, field status, document type, tolerance group क्या होते हैं, कैसे असाइन करते हैं, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको उसमें कवर करके बताऊंगा।
ये सारी की सारी जब चीजें हो जाएंगी तब हम SAP FICO के जो सब मॉड्यूल्स हैं, अगर मैं सब मॉड्यूल्स की बात करूं तो देखो FICO FICO this is a separate module, but अगर हम उसकी बात करें सब मॉड्यूल्स, इसके अंदर भी बहुत सारे छोटे छोटे सब मॉड्यूल्स होते हैं। वो कौन कौन से मॉड्यूल होते हैं, जैसे जीएल मॉड्यूल हो गया, ठीक है, यानी GL posting, GL to GL posting, तो जीएल टू जीएल पोस्टिंग हो गया, एसेट्स मॉड्यूल हो गया, बैंकिंग मॉड्यूल हो गया, कैश मॉड्यूल हो गया, ठीक है। इसी तरीके से अकाउंट रिसीवेबल, अकाउंट पेबल, तो all these are sub module. तो ये सारी की सारी चीजें मैं आपको जब बताऊंगा सेशन में तो सारी की सारी चीजें कवर करूंगा। तो अगर हम इस जीएल मॉड्यूल की बात करें तो इस जीएल मॉड्यूल में आप देखोगे कि इसमें साफ पता हुआ है, साफ साफ इसमें मैंने मेंशन किया है कि पहले मैं chart of account of the company, account group, retain earning, then GL posting, post GL document in SAP, posting करना आपको बताऊंगा। यानी अगर मैं कहूँ तो एकदम सिंपल से सिंपल, सिंपल एंट्री में आपको वो बताऊंगा, लाइन आइटम क्या होता है, डिस्प्ले, ऑल सारी चीजें जो इसमें कंटेंट में लिखे हुए हैं, सारी चीजें कवर करने के बाद हम मूव होंगे banking structure, that means banking का स्ट्रक्चर, बैंक से रिलेटेड जो भी हमारे एक्टिविटीज होती हैं वो सारे के सारे कैसे क्रिएट होते हैं, कहाँ होते हैं, एसएपी में हम क्यों करते हैं, क्या होता है बैंक की, हाउस बैंक क्या होता है, चेक लॉट्स कैसे हम क्रिएट करते हैं, चेक रजिस्टर क्या होता है, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको बताने के बाद हम क्या करेंगे कि इसमें cash management, cash management is a sub module है, ये भी सब मॉड्यूल है जिसमें कैश से रिलेटेड जैसे पेटी कैश हो गया, पेटी कैश जो छोटे मोटे जो कैश होते हैं, जो स्मॉल काइंड ऑफ कैश होते हैं जिनका वो सारी की सारी, वो सारी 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 एक्टिविटीज और वो सारे कॉन्फ़िगरेशन मैं इसमें कवर करूंगा। After the configuration of this, ठीक है, हम आगे बढ़ेंगे, इसको कैसे पोस्टिंग करते हैं वो सारी की सारी चीजें करेंगे। अकाउंट रिसीवेबल, फिर हम क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे अकाउंट रिसीवेबल। अकाउंट रिसीवेबल में कस्टमर है, कस्टमर को कैसे क्रिएट करना है, कस्टमर का ग्रुप कैसे होगा, ठीक है, कस्टमर टॉलरेंस कैसे होगा, उसको डिस्प्ले, ब्लॉक, चेंज, कस्टमर में हमें पोस्टिंग करना बताएंगे, फिर सेल्स इनवाइस देखेंगे कि हमें सेल्स इनवाइस कैसे पोस्ट करना है, पेमेंट पोस्टिंग कैसे होगी, setting of the advance payment in a part, advance payment के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें मैं कवर करने के बाद फिर उसके बाद मैं आइटम इंटरेस्ट कैलकुलेशन, ये भी एक सब मॉड्यूल है जो कि इंटरेस्ट कैलकुलेशन कैसे होता है एसएपी में, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको डिफाइन करूंगा। देन अकाउंट पेबल, जैसा कि हमने अभी कस्टमर का पढ़ा, ठीक उसी तरीके से वेंडर का भी हम सब कुछ करेंगे, जैसे vendor account group, number range, vendor creation, display कैसे करना है, एकदम अब मैं ये कह सकता हूँ कि एकदम स्टार्टिंग से और बिगिनिंग से करेंगे। देन वेंडर की पोस्टिंग कैसे करना है, वेंडर इनवाइस पोस्टिंग कैसे करेंगे, वेंडर पेमेंट कैसे करेंगे, पार्शियल पेमेंट, रेसिडुअल पेमेंट क्या होता है, क्यों करते हैं, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको डिफाइन करते हुए, ये हमारा जब अकाउंट पेबल हो जाएगा तो फिर withholding tax, withholding tax that means TDS, TDS हम इसमें कवर करेंगे। टीडीएस से रिलेटेड कैसे कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, क्या करते हैं, ठीक है।
ये सारी चीज़ करने के बाद जीएसटी, जीएसटी कैलकुलेशन के क्या कौन-कौन से फंडे हैं, कैसे हम क्रिएट करेंगे, पोस्टिंग कैसे करेंगे, जीएल कैसे क्रिएट करने के बाद उसको असाइन करना होगा, कैसे करेंगे, टेस्टिंग करेंगे उसको, testing in the sense of हम उसे पोस्टिंग करेंगे, मैं आपको उसको पोस्टिंग करके भी बताऊंगा। Then foreign currency valuation, foreign currency valuation क्या होता है, क्यों करते हैं, कैसे हम उसको डिफाइन वैल्यूएशन मेथड क्या होता है, ये सारी चीजें मैं कवर करने के बाद एसेट्स अकाउंटिंग, एसेट्स अकाउंटिंग हम पढ़ेंगे कि एसेट्स अकाउंटिंग क्या होता है, क्यों करते हैं, चार्ट ऑफ डेप्रिसिएशन क्या होता है, chart of depreciation of a company, account determination, screen layout, depreciation की क्या होता है, उसको जीएल कैसे, कौन कौन से जीएल क्रिएट करने हैं और वो असाइन कहाँ से होंगे, ये, ये सारी चीजें मैं आपको बताने, ये सारी चीजें कवर करूंगा, जो कि एक एसेट्स अकाउंटिंग एक बहुत बड़ा टॉपिक है, वो सारा का सारा टॉपिक हम कवर करेंगे। देन मैं इसको आपको बताऊंगा कि कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद हम इसमें कैसे पोस्टिंग करते हैं। मतलब हम ये कह सकते हैं कि मैं आपको ये बताऊंगा कि कॉन्फ़िगरेशन तो बताऊंगा ही बताऊंगा, देन उसके बाद उसको वो यूज करना है। दैट मीन्स एसेट्स पहले हम परचेज करेंगे, उस परचेज करने के बाद पहले हम सॉरी पहले हम एसेट्स क्रिएट करेंगे, देन उसको परचेज करेंगे, परचेज करने के बाद क्या करेंगे कि उस पर ट्रांजैक्शन करेंगे, फिर डेप्रिसिएशन लगाएंगे, फिर उसको हम सेल भी करेंगे। सेल पे डेप्रिसिएशन के बाद जो सेल करेंगे उसमें हमें लॉस हो रहा है या फिर प्रॉफिट हो रहा है, ये सारी चीजें हम डिटरमाइन करेंगे। देन उसके बाद जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट थिंग होता है कि इंटीग्रेशन विद द एमएम और integration with the SD. Yes guys, अब आप क्या देखोगे इसमें कि कुछ ऐसे प्रोक्योर टू पे प्रोसेस होता है, हर कंपनी में प्रोसेस होते हैं जो हमें फॉलो करना होता है। यहाँ पे एमएम मॉड्यूल का कॉन्फ़िगरेशन होता है और एसडी मॉड्यूल का कॉन्फ़िगरेशन होगा ओ टू सी में। अभी क्या है कि एमएम मॉड्यूल का जो कंपनीज में क्या होता है कि एमएम मॉड्यूल का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो एमएम गाइज के थ्रू होता है, एसडी मॉड्यूल के लिए एसडी गाइज के थ्रू होता है। बट मैं आपको यहाँ पे वो भी बताऊंगा, यानी मैं ये कह सकते हैं कि एमएम, एक एमएम मॉड्यूल का बंदा कैसे कॉन्फ़िगर करेगा, क्या करेगा, कैसे करता है, वो सारी चीजें बताने के बाद मैं पी टू पी प्रोसेस, यानी ये किसी भी कंपनी में अगर प्रोक्योर टू पे प्रोसेस है तो कैसे यूज होता है, कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं, कैसे कैसे वो जर्नल एंट्रियां क्रिएट होंगी, कहाँ पे क्रिएट होंगी, कहाँ नहीं होंगी, ये सारी चीजें डिफाइन करने के बाद मैं आपको ठीक उसी तरीके से sales and distribution, selling process कैसे होता है, ए टू जेड डिफाइन करूंगा। Then L S M W. अभी गाइस क्या है कि आ, मैंने आपको वीडियो में भी बताया था और अभी भी मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि अभी जो हम जो कोर्स स्टार्ट करेंगे वो हम एस फोर हाना में करेंगे। अब एस फोर हाना में होता क्या है कि ये कुछ थर्ड पार्टी ऐप भी आ गए हैं, जैसे जैसे कि अब एल एस एम डब्ल्यू की अगर मैं बात करूं तो एस फोर हाना में वो चेंज हो गया है, वो हो गया है एल टी एम सी हम इसे बोलते हैं। थोड़ा सा फंक्शनैलिटी चेंज है क्योंकि ये नया वर्जन है। तो अब होता क्या है कि फंक्शनैलिटी चेंज होने की वजह से इनको इनका एक अलग ऐप आता है जिसे हम बोलते हैं एल टी एम सी, कि L T M C web browser के थ्रू होता है, एक ऐप होता है उसके थ्रू। तो अभी क्या है कि एस फोर हाना में वो एक्सेस मिल पाना बहुत ही मुश्किल होता है। उसके लिए क्या होता है कि हमें एक अलग से वेंडर को पे करना पड़ता है, और करने के बाद क्या होगा कि एक कॉस्टली भी बैठता है और कॉस्टली के बाद ये जल्दी यूज भी होता है, ईजी भी होता है। तो मैं क्या करूंगा, आपको ये एल एस एम डब्ल्यू और हाउस बैंक क्रिएशन जो कि फ्यूरी के थ्रू होता है, फ्यूरी जल्दी मिलता नहीं है, ये सारी चीज़ें जो जल्दी मिलती नहीं है। अगर हम वेंडर्स के पास जाते भी हैं, उनसे परचेज भी करते हैं आप लोगों के लिए सर्वर, तो वो कोई फ्यूरी नहीं देता। अगर कोई फ्यूरी एक्सेस देता है तो एल टी एम सी नहीं देता, और अगर कोई दोनों देता है तो उनकी सर्विसेज अच्छी नहीं होती। Services in the sense of अगर आप कोई काम कर रहे हो सर्वर पे, अगर कोई इशू आ जाता है तो हम उनसे बोलेंगे ना कि आप ये देखिए इशू आ रहा है, आप इसे सॉल्व करो, देखो ये कहाँ से इशू है ये। यानी कुछ इशू ऐसे होंगे जो हमारे एंड से होंगे तो हम उसे ठीक करेंगे, लेकिन कुछ ऐसे इशू ऐसे होंगे जो सर्वर एंड से होंगे तो उसे हम नहीं कर सकते, उसे हमें वेंडर को बोलना होगा, तो वेंडर सीरियस नहीं लेते, तो आपका थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है। तो कोई बात नहीं, हाउस बैंक क्रिएशन जहाँ पे फ्यूरी होगा और एल एस एम डब्ल्यू जहाँ पे पहले एल टी एम सी आ गया, इन चीज़ों को मैं आपको ई सी सी पे कवर कर दूंगा। इससे, इससे क्या होगा, आपको एस फोर हाना भी हो गया और ई सी सी भी हो गया। ई सी सी क्या है आपका एक एस ए पी का ही एक प्रीवियस वर्जन है, प्रीवियस वर्जन है। आज भी अगर मैं कहूँ तो ज़्यादातर कंपनियां हैं कि ई सी सी पे ही यूज़ कर रही हैं, एस फोर हाना तो अभी नया आया है, ठीक है। तो मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि जैसे हाउस बैंक क्रिएशन हो गया या फिर एल एस एम डब्ल्यू, ये मैं आपको ई सी सी पे कवर कर दूंगा। ई सी सी पे कवर करने से ये होगा कि अब आपको यहाँ डबल बेनिफिट हो रहा है क्या, कि वो आपको ई सी सी का भी नॉलेज हो जाएगा और एस फोर हाना का भी नॉलेज हो जाएगा। यानी आप ये भी कह सकते हो इंटरव्यूअर को कि हमें दोनों का नॉलेज है, ई सी सी का भी और एस फोर हाना का भी। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, कंट्रोलिंग, कंट्रोलिंग सीओ पार्ट्स में हम कुछ चीजें हैं जैसे कंट्रोलिंग एरिया डिफाइन करना, controlling elements, sorry assign to controlling area to company code, cost element, cost centre and profit centre for profit centre group, hierarchy, ठीक है। देन उसके बाद हम पोस्टिंग करेंगे, उसका रिपोर्ट्स देखेंगे। देन ये सारी चीजें जो हैं कि हमारा ये कवर होगा, जो कि एफ आई सी ओ कंटेंट है। ये, ये सारे के सारे कंटेंट होंगे, एक भी टॉपिक वो नहीं होगा। और गाइस मैं एक चीज और बताना चाहूंगा कि यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल सिनेरियो, प्रैक्टिकल सिनेरियो जो लाइव सिनेरियो जिसे हम कहते हैं, ठीक है, एंड टू एंड सिनेरियो मैं आपको बताऊंगा from scratch. Scratch in the sense of बिल्कुल मेरे पास कुछ नहीं होगा, मैं आपको स्क्रैच से बताऊंगा एकदम फर्स्ट डे से कि कैसे कंपनी क्रिएट करना है। और कुछ इस तरीके से होगा कि जो उन बंदों के लिए भी सही है जो बंदे आप ये समझ लो कि जिनको एसएपी का एस भी नहीं पता, यानी बिल्कुल नहीं पता, दैट इज अ फ्रेशर, ठीक है, बिल्कुल फ्रेशर है, उनके लिए मैं ये कवर करके चलूंगा। ये बेसिक हमारा ये जो है कि बेसिक कोर्स एलिमेंट है, ठीक है, ये सारी चीजें एज अ बेसिक से यूज करूंगा। अपार्ट ऑफ दिस अगर मैं इसकी बात करूं तो क्या होगा कि जैसे ही हमारा 50% कोर्स कंप्लीट होगा, देन मैं आपको कुछ इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ आपको वो टिप्स दूंगा। देन इंटरव्यू में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस जो होते हैं वो सारे के सारे आपको मैं नोट्स दूंगा। 50% कोर्स पे ही दे दूंगा ताकि वो आप उसे पढ़ो, देखो और धीरे-धीरे उसको सीखना शुरू करो और रिलेट करना शुरू करो। इससे क्या होगा, जैसे ही आपका 100% आपका कोर्स कंप्लीट होगा, उधर इंटरव्यू के क्वेश्चन भी प्रिपेयर हो चुके होंगे।
और सिक्स मंथ तक के लिए सर्वर हम प्रोवाइड करेंगे ही करेंगे, ठीक है। आप उस पर प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। उसके बाद रिज्यूम कैसे क्रिएट करना है, रिज्यूम कैसे करना है, मैं कुछ सैंपल दूंगा आप लोगों को। तो ये सारी की सारी एक्टिविटीज जो है कि ये, ये, ये जो बेनिफिट्स हैं जो हम आपको अपने तरफ से प्रोवाइड करेंगे। तो गाइज ये है मेरा जो है कि एफ आई सी ओ का कंटेंट है जो कि मैं कवर करूंगा। तो ये है, अगर आपको अभी भी कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप रोहन से या फिर वीडियो के एंड में कमेंट्स में आप दे करके आप ये देख सकते हो। और अगर क्वेरी होगा तो आप डायरेक्टली जो है कि रोहन से भी आप पूछ सकते हो, ठीक है। ठीक है गाइस, फिर ये था मेरा आज का कंटेंट का video. Okay guys, okay bye bye, take care.